हमारे पाटी के राष्ट्रे सचीव राजीव राई जी ने कुछ मानने जनेस्वर मिश्रा जी के मिर्तु पुरांत जो टिपड़ी की है वो हम समझते हैं कि किसी भी मरे हुए बेक्ति के बारे में अगर दो चार सब्द आप अच्छा नहीं बोल सकते उसकी प्रसंसा में नही सुविक्षों को बुरा लगे और ये उनकी बाते जो राजीव राई जी ने बोला है करकर्टा मिटिंग में मेरी जो जनकारी है वो ये है कि करकर्टा मिटिंग में करकर्टाओं के उत्सावरधन के लिए बाते की जाती है न कि किसी पार्टी के सर्वमानन नेता को जो अप उसके बारे में मैंने क्या किया नहीं किया उनका एक लंबा राजनेतिक और बड़ा आदमी होने के नाते ये भूज जाया जाए कि वह आदमी आज दुनिया में नहीं है, तो मेरी बातों के जवाब दे ही भी नहीं है, अब उसके बारे में इस तरह कूल जलूल बाते किये जाहे, ये मैं बोल रहा हूँ, मैं उनका सुब्चिंतक हूँ, उनका करकरत किन हजारों लाखों के भावनाओं कौ समेख कर मैं बोल रहा ہytes। तमाम फौन हम लोगों के पास आ रहा हैं क्पूश की कि लिसका अंके मरने के बाद भी उनके 44 गला का हमने बजट दिया और ये भूल रहा हैं कि वो एक राजसभा सांसत के हैसियत से मिलती हुई न कि वो उस समय किसी पत के थे और उनके कोटी में अच्छा सो लोगों का खाना इस समय उस समय बनता था हमारे अब यह से लोग भी बल्यां के नाम पर जहने सुमिसर के करीवी मान कर जाते थे और वहां चाय पानी नहता करते थे बैठते थे बोलते थे बत्याते थे बहुत सारे लोगों का प्रवांचल का परदेश के केंदर बिंदू था दिली में जहें सोजी का आत्रम था वो संत थे राजनीत में और उनके बारे में उनके मृत्ति के प्रां इस तरहte की भासा बोली जया है तो मेरी जैसा आदंवी अंहां चल रहा है आतर्याय के करेंदर या समाच वाधी प्ठल कोई बाला होने वाला है परियों कि बात उनके राजमिती कुदेश की बात मैं कैसे बता हूँ मैं स्रीफ इतना जानता हूँ कि उनके इस बात का सरया मन से कहाना इसकी जितनी निंदा की जाया कम है कि न इन ऐसे बातों से उनका वला होने वाला है और नाहीं मेरी जानकारी में पट्टी के बाला वने वाला हुए जुझारू संहधिल आदमी जो जनस्रून मिस्वा जी के नाम से जाने जाते हैं अब तक उनका इस पर अपना ब्यान क्यों नहीं आया प्रदेश के इतने बड़े नेता थे उनका भी कोई प्रतक्रिया नहीं आया कि राजी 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 अगर इस तरह का ब्यान दिये हैं तो कितना सच दिये हैं उनको देना उचित था या नहीं था अजी है तो क्या पाटी मेर देन इस्वर मिसाजी के मरने के बाद कि इलाहे द परियार्व में सबसे पहले पहुँचे अफिर वह से दिल्ली में जो उनका रासन पताई के बकाया या करमचारियों के बताया कितन का हुटान का हमने सब कर दिया था यहां तक उनकी सेवा करते थे अभी इस तरह का भासाण उस तरह का वक्तव्य बश्काना हरकाई